हेलो फ्रेंड्स, साइंस के इस महफिल में आप सभी प्यारे मित्रों का स्वागत है। दोस्तों आज एक और खतरनाक अंदाज में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक का पोस्टमार्टम करने वाले हैं। आज के इस वीडियो के अंदर हम 12th physics के तीसरे चैप्टर यानी विद्युत धारा के सारे इंपॉर्टेंट numerical को कवर करने वाले हैं। और आपको बता दें दोस्तों, ये इकलौता ऐसा चैप्टर है कि जिसमें से सिर्फ इसी चैप्टर में से आठ नंबर का क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। जो पहला क्वेश्चन है दोस्तों, हमने यहाँ बोर्ड पर भी लिख रखा है और स्क्रीन पर भी आप देख रहे होंगे। एक क्या है दोस्तों, आरेख बना हुआ है और उसमें आपको क्या करना है, विद्युत धारा यानी आई का मान निकालना है। ये क्या है, इसमें संधि है। अब ध्यान देना दोस्तों, हमने इसमें जितने नियम हैं और सब नियम पे एक एक numerical को आज समझने वाले हैं। तो इसमें दोस्तों पहला हम देखते हैं क्या कह रहा है कि इसमें एक संधि है P और एक Q है और एक R है, I का मान निकालना है। अगर आपको किरचॉफ का नियम पता होगा तो हमें पता है कि जो किरचॉफ का नियम होता है दोस्तों, उसमें क्या होता है, आने वाली धाराओं का योग बराबर जाने वाली धाराओं का योग। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि किसी भी संधि पर या किसी बिंदु पर मिलने वाली समस्त धाराओं का जो योग होगा वो वहां से यानी उस बिंदु से निकलने वाली धाराओं के योग के बराबर होता है। बस इतना आपको याद करना है। तो इसमें क्या करेंगे, चलिए इसमें क्या कह रहा है हम पहले समझेंगे दोस्तों। बिंदु बिंदु P पर, P पर क्या होगा, किरचॉफ का नियम लगाएंगे। तो इसमें अब ध्यान देना कि इस बिंदु पर कौन सी धारा अंदर की ओर, यानी इसका डायरेक्शन कौन सी तीर अंदर की ओर है और कौन सी बाहर की ओर। तो आप देख रहे होंगे कि इस बिंदु पर दोस्तों, इस बिंदु पर एक धारा यहाँ से अंदर की ओर आ रही है और एक धारा ये अंदर की ओर आ रही है, ठीक है ना। और, और यहाँ से एक धारा बाहर की ओर जा रही है, ठीक। और यहाँ से ये धारा भी क्या है, बाहर की। तो क्या लिखेंगे दोस्तों, इस पे लिखेंगे टू प्लस टू, यानी एक धारा यहाँ से अंदर, एक धारा यहाँ से अंदर, बराबर एक धारा ये बाहर जा रही है एक एम्पियर की धारा, और दूसरा ये बाहर जा रही है यानी I one. तो यहां से क्या हो जाएगा दोस्तों, ये दो दो कितना हो जाएगा, चार बराबर एक प्लस यहां से I one. तो I one निकल कर कितना आया दोस्तों, इसको इधर भेज देंगे तीन एम्पियर, यानी I one का मान, इसका जो वैल्यू निकल कर आया वो तीन एम्पियर। अब इसमें भी आपको ध्यान देना है, एक मिनट यहाँ पे थोड़ा आरेख में देख लेते हैं, यहाँ पे वैल्यू नहीं रखा है, इसका भी दिया है दोस्तों, इसका भी दे रखा है कितना, एक एम्पियर दिया है, ठीक है ना, एक एम्पियर, ठीक। चलिए अब यहां से क्या करेंगे दोस्तों, इसमें अब आएंगे हम बिंदु Q पर।
बिंदु क्यू पर, क्यू पर क्या है, इसमें भी ध्यान देना, ये अंदर की ओर यानी धारा I one आ रही है, I one plus, और अंदर और कौन सी धारा आ रही, नहीं आ रही, ये ये भी बाहर जा रही है दोस्तों, ये भी क्या है, बाहर की ओर जा रही है, एक ये भी क्या है, बाहर की ओर जा रही है, तो यानी इसमें कोई धारा अब नहीं है, बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, एक प्लस आई टू। हमें पता है I one का मान हमने कितना निकाला है, तीन एम्पियर, और ये कितना है, एक एम्पियर, ठीक, तीन बराबर ये एक प्लस आई टू, तो आई टू बराबर निकल कर आया दोस्तों दो एम्पियर, यानी आई टू यहाँ से जो धारा निकल कर आया दो एम्पियर। अब आएंगे कहाँ पर, तो बिंदु आर पर आएंगे, ठीक है ना। तो यहां से लिखेंगे दोस्तों कि बिंदु आर, बिंदु आर पर, तो बिंदु आर पर यहां पर भी क्या किरचॉफ का नियम सब पे लगेगा। यहां पे कौन सी धारा अंदर आ रही है, तो एक धारा ये है यानी आई टू, और ऐसी कोई धारा है अंदर, बिल्कुल ये धारा अंदर की ओर, तीर इसका देखिए अंदर की ओर आ रही है यानी इस बिंदु पर, तो यहां से एक हो गया बराबर धारा जो बाहर जा रही है, एक तो ये जा रही है और एक ये, तो एक दशमलव दो एम्पियर और प्लस आई, ये बाहर जा रही है। आई टू का मान हमें पता है दोस्तों दो प्लस एक बराबर एक दशमलव दो प्लस आई हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों तीन बराबर एक दशमलव दो प्लस आई। तो यहाँ से जो आई का वैल्यू निकल कर आया, आई बराबर कितना आएगा, जब तीन में से एक दशमलव दो घटाएंगे तो ये एक दशमलव आठ एम्पियर ये धारा निकल कर आएगा। यही हमारा क्या हो जाएगा, यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो I hope कि सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। चलिए चलते हैं हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ, और दूसरा क्वेश्चन भी क्या है, एक परिपथ है और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। इसमें अगर आप देख रहे होंगे, दूसरा क्वेश्चन हम देख लेते हैं दोस्तों, परिपथ इधर बना देते हैं, बाकी इसको हम सॉल्व इधर कर लेंगे, ठीक। परिपथ में आप देख रहे होंगे क्या है, इस तरह से एक परिपथ बना हुआ है, ठीक, इस तरह से एक परिपथ बना हुआ है। और यहाँ से इसमें दोस्तों ध्यानपूर्वक समझना, इसमें इस तरह से, क्योंकि यहाँ पर एक है तो यहाँ पर, ठीक है ना, चलिए ये परिपथ है, ये क्या है दोस्तों, एक परिपथ है। और इसमें कह रहा है कि बिंदु ए व बी के बीच का तुल्य प्रतिरोध आपको निकालना है। और जो यहाँ से वैल्यू दिया है तीन ओम, उसके बाद ये आठ ओम, ये छः ओम, और यहाँ से एक है दोस्तों, एक है, एक मिनट, ये तीन है, तीन है और ये छः ओम है और यहाँ से ये भी छः ओम है। तो अगर आप यहाँ से ध्यान दे रहे होंगे, अगर आपको पता होगा व्हीटस्टोन सेतु, अगर नहीं देखा है तो इसकी भी वीडियो आपको यहाँ से मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, इसकी भी वीडियो मिल जाएगी। अगर आपने, भाई क्या होता है कि अगर आपने थ्योरी ही नहीं समझा तो सवाल कैसे सॉल्व करेंगे, इसके लिए आपको वीडियो तो देखना ही पड़ेगा। अब ध्यान देना, अगर आप सभी को पता होगा दोस्तों, ये जो फिगर है इसमें थोड़ा सा हम चेंजिंग करते हैं, अगर इसमें थोड़ा सा बदलाव करेंगे, इसमें अगर हम थोड़ा सा बदलाव करते हैं तो ये वाला जो फिगर बनकर आएगा, अगर आपको पता होगा तो ये फिगर कुछ इस तरह से बनेगा और यहाँ से ये है इस तरह से ये फिगर बनेगा दोस्तों, ठीक, कुछ इस तरह से फिगर बनेगा। और ये क्या है, आठ ओम है, आठ ओम है और एक ये तीन है और वहाँ से एक छः है और एक यहाँ से तीन तीन है और एक इधर से छः ओम। अगर आपको पता हो क्या है कि व्हीटस्टोन सेतु में इससे कोई मतलब नहीं होता, जब व्हीटस्टोन संतुलित होता है तो इसमें धारा प्रवाहित नहीं होती है, इसलिए क्या हो जाएगा, इसे तो हम काउंट नहीं करेंगे। अब ये दोनों ध्यान देना, ये दोनों श्रेणी क्रम में है और इधर दोनों ये श्रेणी क्रम में है। वैसे सिंपल सवाल है बट इसका फिगर ही थोड़ा अटपटा है देखने में, ठीक। तो ये दूसरा क्वेश्चन है, तो इसको हम सॉल्व कैसे करेंगे, चलिए अब यहाँ से हम लिखेंगे दोस्तों कि तीन ओम तथा छः ओम श्रेणी क्रम में है, श्रेणी क्रम में है, किस क्यों है, क्योंकि हमने बताया ना यहाँ से क्या है, इस प्रतिरोध का दूसरा सिरा दूसरे वाले प्रतिरोध के पहले सिरे से जुड़ा है, इसलिए क्या हो जाएगा श्रेणी क्रम में। जब श्रेणी क्रम में है तो इनका आर का मान क्या हो जाएगा, तीन प्लस छः मिलकर कितना आया, ये निकल कर आ गया आर बराबर यहाँ से नौ ओम हो जाएगा, ठीक। इसी तरह दोस्तों तीन ओम और ये छः ओम, इसी तरह दूसरे तीन ओम तथा ये भी क्या है छः ओम, ये भी श्रेणी क्रम में है, ठीक। एकदम सिंपल तरीके से आपको बता रहे हैं। और ये भी क्या हो जाएगा, इसमें आर का मान निकालेंगे तो ये तीन प्लस छः, तो यहाँ से आर का जो वैल्यू निकल कर आया ये आया नौ ओम। अब ध्यान देना दोस्तों, इधर का नौ ओम और ये दोनों क्या हो जाएंगे यहाँ से, क्योंकि अब इसका ये एक बन गया और एक ये बन गया, ये नौ ओम का बन गया, ये भी नौ ओम का, अब दोनों मिल करके समांतर क्रम बन जाएंगे। तो यहाँ से लिखना पड़ेगा आप कि नौ ओम तथा नौ ओम समांतर क्रम में है। किस क्रम में, समांतर क्रम में। अब ध्यान देना दोस्तों, समांतर क्रम के लिए क्या हो जाएगा, वन अपान आर बराबर वन अपान यहाँ से R one plus one upon R two, यहाँ आर वन are to मान लेंगे हम। तो यहाँ से क्या करेंगे, वन अपान आर बराबर वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक। क्या करेंगे, इसके वैल्यू को पुट कर देंगे, तो यहाँ से one upon R equal to कितना आ जाएगा, यहाँ से टू अपान नाइन हो जाएगा। यानी आर बराबर जब हम करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वैल्यू उल्टा हो जाएगा, तो ये चार दशमलव पाँच ओम, यही क्या आ जाएगा, यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। I hope कि अच्छे से ये सवाल समझ में आ गई होगी। तो चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और जो तीसरा क्वेश्चन है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और इन ती-, ये जो तीसरा क्वेश्चन है इसके बाद दोनों जो दो से तीन आगे जो क्वेश्चन है वो थोड़ा लेंदी है लेकिन इंपॉर्टेंट है, वो क्वेश्चन पाँच नंबर में आते हैं। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन यहाँ से हम देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर तीन में दोस्तों ये भी आरेख पर है, क्योंकि विद्युत धारा है तो परिपथ बनेगा। इसमें भी क्या है, आरेख पर ही आधारित है। ये फिगर थोड़ा बना लेते हैं, ये इस तरह से कुछ बना हुआ है, ठीक है ना। इसमें क्या कह रहा है दोस्तों कि इस परिपथ में संचित ऊर्जा, संचित ऊर्जा आपको निकालना है। ये दो माइक्रोफैराड है और ये क्या है, दो ओम है, ये भी दो ओम है दोस्तों, और उसके बाद ये कितना है, पाँच ओम है। और इस परिपथ में जो धारा है वो है दोस्तों, धारा कितनी बह रही है, तो दो एम्पियर की धारा बन रही, बह रही है। तो कह रहा है इस परिपथ में संचित ऊर्जा का मान निकालना है, ठीक। इसमें करेंगे क्या, संचित ऊर्जा, इसके लिए हमने फार्मूला बताया था एक बटे यू बराबर एक बटे दो सी वी स्क्वायर, लेकिन यहाँ से सी का मान तो दिया है, वी का मान तो नहीं दिया है। तो इसके लिए क्या करेंगे, पहले हम v का मान निकालेंगे। V ओम के नियम से क्या होता है, v बराबर I into are, लेकिन I है r का मान। तो क्या करेंगे, पहले कुछ नहीं करना, इसको सॉल्व करने का सिर्फ एक ही तरीका है। पहले जो ये प्रतिरोध हैं सभी किस क्रम में दिखाई पड़ रहे हैं, तो सभी के सभी श्रेणी क्रम। और श्रेणी क्रम कैसे पहचानते हैं, हमने हमने बताया था दोस्तों कि प्रत्येक प्रतिरोध का दूसरा सिरा अगले प्रतिरोध के पहले सिरे से जुड़े, तो क्योंकि इसका दूसरा इसके पहले से जुड़ा है और इसका दूसरा सिरा इसके वाले से पहले से जुड़ा है, इसलिए क्या करेंगे, ये ध्यान देना दोस्तों, इसमें दो ओम, दो ओम कामा और ये दो ओम, ठीक, दो ओम तथा पांच ओम, ये क्या है, श्रेणी क्रम में है, ठीक है ना, श्रेणी क्रम में है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, सवाल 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 में क्या है, गलती हो रही है कहाँ से, तीन दिया है, ठीक, तीन दिया है।
तो यहाँ पे क्या करेंगे, अब इनको हम श्रेणी क्रम में जोड़ देंगे। श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो पाँच तीन आठ दो दस हो जाएगा, यानी दो प्लस तीन प्लस पाँच। तो आर का मान निकल कर आया दोस्तों दस ओम आ गया, ठीक है ना, दस ओम आ गया। और जो आई का मान है दिया है, तो V का मान निकाल लेंगे, V बराबर I into are, ओम के नियम से, ओम के नियम से V बराबर I into are निकालेंगे। तो इसमें क्या करेंगे दोस्तों, इसमें हम वैल्यू को पुट कर देते हैं। तो V बराबर I into are, I का मान कितना है दो, R का मान कितना है दस। तो यहाँ से V का जो मान निकल कर आया बीस वोल्ट आ गया। कितना दोस्तों, बीस वोल्ट। अब उसके बाद C का जो मान दिया है, C बराबर तो दिया है दो माइक्रोफैरड, इसको फैरड में कन्वर्ट करेंगे तो C बराबर दो गुणे दस के घाते माइनस छः फैरड। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, U बराबर संचित ऊर्जा U बराबर एक बटे दो सी वी स्क्वायर, एक बटे दो सी वी स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से क्या करेंगे, U बराबर एक बटे दो सी का मान दो गुणे दस के घात माइनस छः और V का मान बीस है तो बीस का स्क्वायर। तो यहाँ से कितना निकल कर आया, ये दो से दो हम काट देंगे और ये बीस बीस हम में कितना चार सौ, चार सौ गुणे दस के घात कितना हो जाएगा, माइनस छः हो जाएगा। या फिर लिख सकते हैं चार गुणे दस के घात माइनस का चार, इतना जूल इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो I hope कि चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। तो चलिए पहले इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए, उसके बाद इसमें जो लॉन्ग क्वेश्चन है हम उसको देखते हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार को। क्वेश्चन नंबर चार स्क्रीन पर भी दिखाई पड़ रहा होगा और यहाँ से आपको बोर्ड में भी दिखाई पड़ रहा है। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, ये एग्जाम में आपका पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा और इसे छोड़ना नहीं है, ऐसे ही नहीं जाने देना है। हमें क्या करना है, पाँच नंबर अपने पास रखना है। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, ये बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है और बहुत सारे स्टूडेंट इसमें क्या है कंफ्यूज होते हैं और क्वेश्चन ही देख करके उन्हें पसीना आ जाता है। लेकिन दोस्तों आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है और थोड़े से दिमाग लगा करके थोड़ा सा कॉन्सेप्ट इसमें आपको कौन सा लगाना है ये क्लियर कर लेंगे आप, तो आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए करना क्या है, तो आपको अब यहाँ से ध्यान दे रहे होंगे तो इसमें दो कक्ष हैं, एक ये कक्ष है और एक ये कक्ष है। तो इसका मतलब इसमें दो बंद पास हैं और बंद पास वाला नियम किसमें चलता है, किरचॉफ का नियम। और इसमें सारे जो सवालें हैं दोस्तों, आधे से ज़्यादा जो क्वेश्चन हैं इसी पर बेस्ड हैं। इसीलिए कह रहे हैं कि किरचॉफ के नियम को पहले देख लीजिए आप, ठीक है ना। डिस्क्रिप्शन में वीडियो है, वहां से क्या करेंगे आपको पता चल जाएगा कि इसे कैसे सॉल्व करना है। अगर हम बात करें दोस्तों, एक बंद पास यहाँ से ये है और दूसरा बंद पास ये है, और बंद पास वाला अगर पास का नियम बात करें दोस्तों या वोल्टता का नियम, तो ये किरचॉफ का द्वितीय नियम है। इसमें क्या होता है कि किसी बंद पास से गुजरने वाली धारा और उसमें जो लगा प्रतिरोध का बीजगणितीय योग इसमें लगे विद्युत वाहक बल के बीजगणितीय योग के बराबर होता है। ये हो जाता है आपका क्या, बंद पाश का नियम या वोल्टता का नियम। ठीक, अब इसमें कैसे करेंगे, हमने क्या बताया कि इसमें बहने वाली धारा, इसमें दो बंद पास हैं, तो सबसे पहले क्या करेंगे, बंद पास ए डी सी ए, ठीक है ना, बंद पास किसके लिए दोस्तों, ए डी सी ए, यहां से करेंगे तो बंद पास A D C, A D C A, A D C A के लिए, इसके लिए क्या करेंगे दोस्तों, इसके लिए हमें क्या निकालना है, I one. सूत्र क्या होता है, I one, I one into R. तो I one इसमें इंटू are कितना है, आर कितना है दोस्तों, दो प्लस इसमें हो गया, अब एक ये भी तो है, तो आई टू, आई टू के स्थान पे क्या रखेंगे, आई टू का मतलब I one plus I two, ठीक, क्योंकि इसमें क्या है, इसमें धारा दोनों मिली हुई है, यानी इसमें संयुक्त धारा है, इसलिए यहाँ पे एक धारा थी I one रख दिए, यानी पूरे इस परिपथ में धारा I one बह रही है। और इसमें क्या करना है, इसमें जो धारा है वो I one plus I two है, इंटू are होता है सूत्र, इसमें कितना है चार, और बराबर क्या होता है विद्युत वाहक बल, तो इसमें विद्युत वाहक बल कितना लग रहा है, एक वोल्ट, एक वोल्ट लग रहा है, ठीक है ना। इसी तरह से क्या है, हम अब दूसरे बंद पास, क्योंकि इसमें निकालना क्या है क्वेश्चन में, इसमें I one का मान निकालना है, आई टू का मान निकालना है और संयुक्त धारा, यानी सभी संधियों में क्या है, धारा निकालना है। तो पहले अब ये हो गया, तो इसको थोड़ा और सॉल्व कर लेते हैं। टू I one plus गुणा कराएंगे फोर I one plus कितना हो जाएगा दोस्तों, फोर आई टू बराबर का एक, तो इसको करेंगे six I one plus four I two बराबर वन। इक्वेशन नंबर वन, समीकरण एक हो गया दोस्तों। ठीक, इजली इसको हम सॉल्व करेंगे, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। पहला हो गया। दूसरा क्या करेंगे कि बंद पाश, दूसरा कि बंद पाश, बंद पास A D sorry A B C A, A A B C A, यानी इसके लिए ए बी सी ए, ये बंद पास का मतलब पूरा बंद करना है हमें के लिए। इसके लिए कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसके लिए क्या करेंगे दोस्तों, इसमें भी वही कॉन्सेप्ट I one, लेकिन यहाँ पे क्या है, इसमें धारा आई टू बह रही है, इसलिए आई टू इंटू are, इसमें कितना प्रतिरोध लग रहा है, ओ क्या हो गया है आज हमें यहाँ से आधा आधा मान रख रहे हैं, एक मिनट देख लेते हैं। इसमें दोस्तों दिया है तीन ओम, ठीक, स्क्रीन पर क्वेश्चन है, देख रहे होंगे कि तीन ओम दिया है, ठीक। तो I one हो गया इंटू are का मान कितना रखेंगे दोस्तों, तीन प्लस, तो इसमें हो गया, अब इसमें कितना बह रहा है, तो इसमें तो धारा वही है ना, I one और प्लस आई टू ही धारा है, इंटू are का मान कितना रखेंगे, चार रखेंगे, ठीक ना, आर का मान क्या रखेंगे, चार ही तो रखेंगे इसमें भी, और बराबर का इसमें विद्युत वाहक बल कितना लग रहा है, इस वाले सिरे में दो वोल्ट का विद्युत वाहक बल लग रहा है। तो इसको और सॉल्व करते हैं तो हो जाएगा थ्री आई टू प्लस यहाँ से four I one plus four I two बराबर का यहाँ से टू हो गया, ये कितना हो जाएगा, चार तीन सात आई टू प्लस चार I one बराबर दो हो गया, ठीक। या इसको सही ढंग से लिख देते हैं, four I one plus seven I two बराबर दो, इक्वेशन नंबर टू। समीकरण एक ये बन गया, एक समीकरण ये बन गया। अब दोनों को क्या करना है, समीकरण को हल करना है। तो यहां से हम लिख लेंगे पहला समीकरण, पहला समीकरण है दोस्तों six I one plus four I two बराबर एक, ये हो जाएगा फोर I one plus कितना सिक्स आई टू बराबर दो। अब अगर हमको हल करना है तो कुछ ना कुछ भाई दोनों I one और आई टू में कुछ ना कुछ तो बराबर करना पड़ेगा। इसके लिए जैसे अगर हमें इसको पहले कट करना है तो हम क्या करेंगे, एक मिनट, हाँ इसमें क्या करेंगे, मान लेते हैं हमें ये काटना है, तो इसके लिए दोस्तों हम कर देंगे यहाँ से कितना दो से गुणा और इसमें कितना तीन से गुणा, ठीक है ना। इसमें क्या करेंगे, दो से गुणा छः दूनी बारह हो जाएगा और चार तिहाई बारह, तो ये हो जाएगा, ये निकल कर आया, एक मिनट, इसको जब करेंगे तो बारह I one plus आठ आई टू बराबर ये दो हो गया दोस्तों, और इसमें हो जाएगा कि चार तिहाई बारह I one plus कितना तीन सते इक्कीस आई टू बराबर सिक्स। अब इसको हमें क्या करना है, घटाना है भाई, तभी तो कटेगा ना। अब यहाँ से क्या करेंगे दोस्तों, अब 21 में से 8 ना, क्योंकि माइनस में आएगा, ऊपर संख्या कम है नीचे ज़्यादा है, कितना हो जाएगा तेरह, ठीक, ये आएगा माइनस का तेरह आई टू बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों माइनस चार, ठीक है ना, माइनस का चार हो गया। तो यहाँ से इसको हम कट करेंगे, ठीक, हाँ ठीक है, तो यहाँ से आएगा आई टू बराबर चार बटे कितना तेरह, आई टू बराबर चार बटे तेरह, यानी एक आंसर I to का मान निकल आया। अब आई टू का मान चाहे तो समीकरण एक में रख दीजिए या फिर समीकरण दो में, तो लिख देंगे आई टू का मान समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर, तो समीकरण एक में रखना है दोस्तों, इधर चलते हैं देख लेते हैं। समीकरण एक में रखेंगे तो समीकरण ये एक रहा, तो कितना हो जाएगा सिक्स इंटू आई वन, हमें I one निकालना है, plus four into I two का मान कितना है चार बटे कितना है दोस्तों तेरह, ठीक है ना, चार बटे कितना है तेरह है, ठीक। एक मिनट एक मिनट, मान सही है ना, यहाँ से ये है, हम्म, ठीक। अब इसके बाद बराबर बराबर इधर क्या है दोस्तों, इधर हम क्या रखेंगे, मान कितना है एक है, ठीक, मान एक है, तो यहाँ से रखेंगे सिक्स I one बराबर ये उधर घटा देंगे माइनस का सोलह बटे कितना तेरह, सोलह बटे कितना हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि चार चौक सोलह और ये अपन तेरह कितना, सिक्स I one बराबर कितना सोलह एक कम सॉरी तेरह कम तेरह माइनस का सोलह और अपान कितना हो जाएगा तेरह हो जाएगा, ठीक। यहाँ से लिखेंगे I one, six I one बराबर माइनस का तीन और बटे कितना तेरह, तो यहाँ से तीन दूनी छः, तो I one बराबर माइनस का एक बटे कितना छब्बीस। यहाँ से कितना आया था दोस्तों, एक मान आया था चार बटे तेरह और एक मान आ गया यहाँ से कि माइनस का एक बटे छब्बीस। अब क्या करेंगे, कह रहा है कि हमें I one I to निकल गया, अब I one plus I two यानी इस संधि में इस इन दोनों कितना है, दोनों शाखाओं में अलग अलग जो मान था I one I to का निकाल लिया। अब निकालेंगे हम I one plus I two, तो हमें पता है I one का मान निकाला कितना, I one plus I two, तो माइनस का एक बटे छब्बीस, माइनस का एक बटे छब्बीस और प्लस चार बटे तेरह, ठीक है ना, या इसको सही से लिख लेते हैं चार बटे तेरह माइनस एक बटे छब्बीस। अगर इसको बराबर करना चाहेंगे तो हम बराबर कर सकते हैं, आठ बटे इसको हम छब्बीस लिख सकते हैं, क्योंकि ऊपर नीचे दो का गुणा करा देंगे और यहाँ से एक बटे ये छब्बीस, हर बराबर हो जाएगा, इसलिए जो आंसर है आसानी से आ जाएगा। तो यहाँ से कितना निकल कर आया दोस्तों, ये सात बटे छब्बीस, यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो इसमें कितना आंसर है, इसमें एक आंसर यहाँ से ये है, ठीक है ना, और जो दूसरा आंसर है हाईलाइटेड कर देते हैं, दूसरा आंसर है ये, ठीक, क्या लिखे हैं, और तीसरा आंसर निकल कर कितना आया, ये आया, ठीक है ना, ये निकल कर आया I one plus I one plus I two, ये यहाँ से निकल कर आ गया। ठीक, तो ये सवाल अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पाँच में थोड़ा सा आप क्या करना है आपको, वैसे ये काफ़ी सिंपल है लेकिन थोड़ा सा बस, बस क्या है, थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा दिमाग लगाना है, ठीक ना। थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिमाग लगा करके आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। कह रहा है कि 200 वोल्ट और 0.2 एम्पियर धारा वाले बल्ब के तंतु के तार की जो लंबाई है दोस्तों वो 20 सेंटीमीटर है। तो कह रहा है तंतु के पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध जो है पाँच गुणे दस के घात माइनस सात ओम मीटर है, तो तार का व्यास कितना होगा। चलिए बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है। इसमें आप हम यहां से क्या है, कह रहा है कि 200 वोल्ट, ठीक है ना, V का मान कितना है 200 वोल्ट है। फिर कह रहा है कि 0.2 एम्पियर की धारा, यानी I का मान 0.2 एम्पियर की धारा है। फिर कह रहा है कि तंतु के तार की जो लंबाई है, यानी L का जो मान है दोस्तों वो है 20 सेंटीमीटर। तो मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं 20 गुने दस के घात माइनस दो मीटर। तो कह रहा है और विशिष्ट प्रतिरोध यानी रो का मान जो है, विशिष्ट प्रतिरोध जो है दोस्तों वो कितना दे रखा है, विशिष्ट प्रतिरोध, एक मिनट, विशिष्ट प्रतिरोध कितना दिया है, पाँच गुने दस के घात माइनस सात ओम मीटर है। तो कह रहा है कि तार का व्यास कितना होगा, यानी व्यास बराबर टू are होता है तो टू are निकालना है। इसके लिए करेंगे क्या, इसको हम, हमें पता है कि विशिष्ट प्रतिरोध बराबर फार्मूला क्या होता है दोस्तों, विशिष्ट प्रतिरोध बराबर, एक चीज और इसमें देख लेते हैं, हाँ क्वेश्चन ठीक है। चलिए इसमें क्या करेंगे, हमें विशिष्ट प्रतिरोध के लिए क्या है अप्लाई करना है फार्मूला। तो इसमें पता है कि जो विशिष्ट प्रतिरोध रो बराबर होता है दोस्तों आर ए अपान एल, क्या होता है, आर ए अपान एल होता है। ठीक, अब हमें आर का मान तो नहीं पता, तो आर का मान क्या करेंगे हम निकालेंगे अलग से, आर बराबर वी अपान आई ओम के नियम से। क्यों? क्योंकि वी का मान दिया है, आई का मान दिया है, तो दोस्तों आर बराबर वी का मान 200 हो जाएगा और आई 0.2 हो जाएगा। अगर आपको दशमलव हटाना है एकदम सिंपल तरीके से बताएंगे आपको, ठीक, तो 10 का गुना ऊपर नीचे करेंगे ठीक। तो यहाँ से जो आर का मान निकल कर आया एक हजार ओम आ गया, ठीक ना। अब इसमें क्या करेंगे, रो बराबर क्या करेंगे, रो बराबर दोस्तों यहाँ से हम लिखेंगे आर। अब ए बराबर हम क्या रखेंगे, क्षेत्रफल है तो पाई आर स्क्वायर, क्योंकि आर का मान निकालेंगे तभी तो टू आर निकलेगा, व्यास तभी तो निकलेगा ना। तो यहाँ से एक स्थान पे पाई आर स्क्वायर ये क्षेत्रफल होता है और ये एल है। हमें निकालना क्या है, आर का मान निकालना है। तो जब यहाँ से ध्यान देना दोस्तों, आर बराबर जब फार्मूला रखेंगे यानी आर स्क्वायर बराबर, आर स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, rho into L, rho into L upon pi into R, ये हो जाएगा, ठीक है ना। इस पे हम अब वैल्यू को रख देते हैं तो आर स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, रो का मान दिया है पाँच गुणे दस के घात माइनस सात, ठीक, और उसके बाद एल का मान कितना दिया है तो बीस गुणे दस के घात माइनस दो और अपान पाई का मान बाईस बटे सात आप रख दीजिए। और उसके बाद आर का जो मान है, आर का मान कितना है, एक हजार है, एक हजार है, ठीक ना, आर का मान एक हजार है। अब क्या करेंगे, इसे इधर देख लेते हैं, आर स्क्वायर बराबर, आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा दोस्तों, आर स्क्वायर बराबर पाँच दूनी दस, यानी बीस पंजे कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, बीस पंजे सौ और गुणे दस के घात, यहाँ से ध्यान देना दस के घात ये माइनस दो है, ये दस के घाते माइनस सात है, तो सात दो कितना हो जाएगा माइनस का नौ, और अपान नीचे हो जाएगा, एक मिनट, हाँ ठीक है, ये हो जाएगा बाईस बटे सात गुणे जाएगा एक हज़ार को हम लिख सकते हैं दस की घात में तीन, ठीक। या आर स्क्वायर बराबर, आर स्क्वायर बराबर कितना करेंगे दोस्तों, ऊपर भेज देंगे तो सात सौ हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा सात सौ गुणे दस के घात, ये माइनस का तीन ऊपर जाएगा तो दस के घात माइनस बारह और बटे ये हो जाएगा बाईस, ठीक ना। ये कितना हो जाएगा दोस्तों बाईस, तो कितना बार, कितनी बार में जाएगा, बाईस तिया छाछठ और बाईस चौके कितना हो जाएगा अट्ठासी, ज़्यादा हो जाएगा, तो ये तीन बार में जाएगा। एक बार इसको देख लेते हैं अलग से, बाईस सात सौ, हाँ तो ये इकतीस दशमलव तीन या चार के करीब में आएगा, ठीक। अब यहाँ से आर स्क्वायर बराबर हो गया इकतीस दशमलव चार गुणे दस के घात माइनस का बारह, तो आर बराबर जब निकालेंगे ये क्या हो जाएगा रोड इकतीस दशमलव कितना चार गुणे दस के घात माइनस का बारह। तो ये हमें पता है, ये निकाल, इसका अगर हम इकतीस का निकालेंगे तो पाँच पंजे पच्चीस, ये पाँच दशमलव छः, पाँच दशमलव छः गुणे दस के घात कितना निकलेगा, दस के घात बारह है तो बाहर निकालेंगे दस घाते माइनस का छः, ये आर का मान निकलेगा। अब हमें निकालना है दोस्तों व्यास, व्यास बराबर होता है टू आर, ठीक ना। तो दो गुणे, एकदम सिंपल तरीके से बताएंगे आपको, ठीक। दो गुणे आर का वैल्यू रख दीजिए पाँच दशमलव छः गुणे दस के घात माइनस का छः, तो दो छंग बारह हो गया दोस्तों, और दो पंजे दस एक ग्यारह, यानी ग्यारह दशमलव दो गुणे दस के घात माइनस छः, ये आएगा इसका मीटर, ठीक। इतना इसका क्या आ गया, व्यास आ गया। इस तरह से ये क्वेश्चन आप लगा सकते हैं। तो इसको आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए। उसके बाद आप अच्छे तरीके से इसको डेली, जो हमने बताया ना कि तेरह दिन का महासंग्राम सिर्फ आप सभी के लिए चल रहा है, क्योंकि आप सभी के कमेंट आ रहे थे कि सर सभी जो 12th physics के सभी चैप्टर को day by day numerical cover करा दीजिए। तो आप सभी के लिए इतना मेहनत कर रहे हैं, सो आप लोगों का भी फर्ज बनता है दोस्तों कि कि वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर कर दें और वीडियो को लाइक कर दें अगर वीडियो पसंद आती है तब, बाकी कोई ज़बरदस्ती नहीं है। और पहले इसको आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए, फिर हम देखते हैं आगे। चलिए अब यहाँ से हम देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी होता है और ये एग्जाम से, क्योंकि हमने बताया ना कि प्रीवियस ईयर्स में जितने क्वेश्चन आए हुए हैं उन्हीं को हम उठाते हैं यहाँ से। और क्या कह रहा है कि इसमें क्या है दोस्तों कि ध्यान देना कि एक विद्युत वाहक बैटरी है, यानी एक सेल है, उसमें कह रहा है कि धारा जीरो दशमलव पाँच एम्पियर लेने पर, धारा जीरो दशमलव पाँच एम्पियर लेने पर वोल्ट एक दशमलव आठ वोल्ट विभवांतर हो जाता है, यानी वैद्युत वाहक बल हो जाता है। यानी I one का मान कितना है, जीरो दशमलव पाँच एम्पियर है। और कह रहा है कि उसका विद्युत वाहक बल एक दशमलव आठ वोल्ट हो जाता है, ठीक है ना। फिर आगे क्या कह रहा है दोस्तों कि धारा, धारा एक एम्पियर लेने पर, यानी आई टू का मान जब एक एम्पियर कर देते हैं तब विद्युत वाहक बल जो है वो हो जाता है एक दशमलव छः वोल्ट हो जाता है। तो कह रहा है कि आंतरिक प्रतिरोध और विद्युत वाहक बल निकालना है। तो क्या करेंगे, इसके लिए फार्मूला हम अप्लाई करेंगे दोस्तों। जो सूत्र होता है, सूत्र होता है E बराबर V minus I into R, ठीक, E बराबर V minus I into R, ये फार्मूला होता है। तो हमें क्या निकालेंगे, I into are, ठीक, I into R, V बराबर I into are. यहां से अब निकालेंगे दोस्तों E one, E one बराबर रखेंगे तो क्या हो जाएगा, विभव समान है तो I one into are. तो यहां से कह रहा है कितना, पहले कितना रखा गया था एक दशमलव आठ बराबर V minus I one, I one कितना है दोस्तों जीरो दशमलव पाँच एम्पियर है, ठीक ना, जीरो दशमलव पाँच एम्पियर की धारा है। तो ये हो जाता है आपका इक्वेशन नंबर वन। और दूसरा कह रहा है विद्युत वाहक बल यानी एक दशमलव छः, दूसरा कैसे रखेंगे, इसमें इस तरह से रखेंगे, ठीक, V minus I into I two into R, तो एक दशमलव छः बराबर V माइनस यहाँ से एक रखेंगे तो डायरेक्टली हो जाएगा केवल आर, क्योंकि एक तो यहाँ से हम रखेंगे, एक इंटू आर का मतलब क्या है आर, ये समीकरण हो जाएगा दो, ठीक। अब समीकरण एक व दो को हल करने पर, समीकरण एक व दो को हल करने पर इनको जब हल करेंगे तो एक दशमलव आठ बराबर V माइनस जीरो दशमलव पाँच आर हो जाएगा, और उसके बाद यहाँ से एक दशमलव छः रखेंगे और ये V माइनस का कितना आर हो जाएगा, ठीक ना, ये कितना हो जाएगा आर। अब इनको क्या है, हल करना है, इनको हल करना है। जब ये माइनस करेंगे अब क्या रह गया, बता दिए तो आप लोग कमेंट क्या करेंगे, हाँ चलिए देख लेते हैं। इसको घटाएंगे दोस्तों तो कितना आएगा, एक दशमलव एक दशमलव आठ में से एक दशमलव छः घटाना है तो जीरो दशमलव कितना हो जाएगा दो बराबर, ये तो कैंसिल हो जाएगा। और यहाँ से ध्यान देना माइनस का जीरो दशमलव पाँच है आर और ये माइनस माइनस प्लस आर हो जाएगा, तो जीरो दशमलव दो बराबर ये कितना हो जाएगा दोस्तों, एक आर है यहाँ पे आर, तो ये हो जाएगा कितना दोस्तों, कितना हो जाएगा, आर में से घटाना है, ठीक है ना, सॉरी यहाँ पे माइनस है यहाँ पे प्लस है, तो आर में से जीरो दशमलव पाँच आर घटाना है तो जीरो दशमलव पाँच आर बचेगा, या आर बराबर करेंगे, आर बराबर करेंगे कितना, दो बटे पाँच, ठीक ना, यही क्या हो जाएगा, ये इतना ओम हो जाएगा इसका आंतरिक प्रतिरोध, इंटरनल रेजिस्टेंस इतना आ गया। और क्या निकालना है इसमें, विद्युत वाहक बल निकालना है। तो विद्युत वाहक बल के लिए चाहे जिस समीकरण पे आप आर का मान रख करके विद्युत वाहक बल निकाल सकते हैं। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार बन रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी हेल्पफुल कंटेंट आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे शानदार टॉपिक के साथ।